प्रबंध की प्रकृति एवं महत्व। प्रबंध की प्रकृति एवं महत्व का पहला प्रश्न है, कोई भी व्यवसाय स्वयं नहीं चलता, चाहे वह संयोग की स्थिति में ही क्यों ना हो। यह कथन किसने कहा था? तो चार ऑप्शन हमें मिल रहे हैं, Edwin M Robbins, Henri Fayol, F W Taylor और पीटर। तो आंसर सही है ए, एडविन एम रॉबिन्सन ने ये बात कही थी कि कोई भी व्यवसाय स्वयं नहीं चलता है, चाहे वो संयोग ही हो। दूसरा हमारा प्रश्न आ रहा है कि गति या जीवन प्रदान करने वाला तत्व प्रबंध ही है, जिसके बिना उत्पादन के साधन केवल साधन मात्र ही रह जाते हैं, कभी उत्पादन नहीं बन पाते हैं। यह कथन किसने कहा था? तो चार ऑप्शन आ रहे हैं, Peter F Drucker, Henri Fayol, Lucas Pacioli, F W Taylor. इनमें से पीटर एफ ड्रकर ने ये कहा था। ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ रहा है कि प्रबंध व्यवसाय संगठन रूपी शरीर का मस्तिष्क है एवं उसकी जीवनदायिनी शक्ति है। यह कथन किसने कहा था? तो पहला ऑप्शन है Oliver Sheldon, Henri Fayol, Lucas Pacioli या इनमें से कोई नहीं। ऑलिवर शेल्डन ने ये बात कही थी कि प्र-, प्रबंध व्यवसाय संगठन रूपी शरीर का मस्तिष्क, मस्तिष्क है, यानी संगठन जो है वो शरीर है और उसका प्रबंध अगर हम करें तो वह उसका माइंड का काम करता है, दिमाग का कार्य करता है और उसकी जीवनदायिनी शक्ति भी है। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रबंध का अर्थ पूर्वानुमान लगाना, संगठन करना, निर्देश देना, समन्वय करना और नियंत्रण करना से है। ये कथन किसने कहा था? तो इसमें चार ऑप्शन है, एफ डब्ल्यू टेलर ने, पीटर ने, फेयोल ने या इनमें से कोई भी नहीं। फेयोल ने ये बात कही थी। कौन सा कार्य प्रबंध का कार्य नहीं है? तो नियोजन प्रबंध का कार्य है, नियुक्तिकरण भी है, सहयोग यहाँ पर प्रबंध का कारण नहीं है और नियंत्रण भी है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर छः का सही जवाब है सी, यानी सहयोग यहाँ पर जरूरी नहीं होता प्रबंध के समय पर। प्रश्न आ जाता है कि प्रबंध क्या है, मैनेजमेंट क्या है? तो ऑप्शन है कला, विज्ञान। कला विज्ञान दोनों ही हैं, हमेशा हम, हम पढ़ते चले आए हैं हर क्लास में कि दोनों है ये। मैनेजमेंट क्या है, कला भी है और विज्ञान भी है। तो ऑप्शन डी तो गलत है ही, तो ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर सही जवाब है। आपको जो जो सही जवाब आते जाएं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताते जाना कि किन किन के सही जवाब हैं। हमारा प्रश्न आ जाता है कि निम्न में से कौन सा प्रबंध का उद्देश्य नहीं है। उद्देश्य नहीं की बात चल रही है यहाँ पर, नहीं शब्द पे ध्यान देना जरूरी है। ऑप्शन है रोजगार उपलब्ध कराना या संगठन का विकास करना या लाभ अर्जित करना या नीति निर्धारण करना। तो नीतियों का निर्धारण जो है प्रबंध के उद्देश्य में नहीं आता है। प्रबंध का ऐसा कोई उद्देश्य नहीं होता है कि वो नीति निर्धारण में काम आए। बाकी के तीनों जो हैं पहले वाले वो सही हैं, यहाँ पर नीति निर्धारण करा, करना इसका उद्देश्य नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन डी जो है वो सही जवाब है।
नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ रहा है कि नीति निर्धारण कार्य है तो किसका कार्य कार्य है? उच्च प्रबंध, उच्च स्तर के प्रबंध का कार्य है, मध्य स्तर का भी नहीं है, निम्न का भी नहीं है, इनमें से कोई नहीं, यानी ऑप्शन ए जो है यहाँ पर सही जवाब। प्रश्न आ रहा है कि समन्वय क्या है, तो समन्वय जो है इसमें ऑप्शन चार हमें मिल रहे हैं, प्रबंध का उद्देश्य है, प्रबंध का सार है, प्रबंध का कार्य है, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका ऑप्शन जो है बी सही जवाब है यहाँ पर। नेक्स्ट हमारा ग्रुप बी का क्वेश्चन आ रहा है कि प्रथम प्रबंध का प्रथम कार्य क्या है? प्रबंध का प्रथम कार्य है नियोजन। तो इसमें चार ऑप्शन आपको मिल रहे हैं, संगठन, निर्देशन, नियोजन और नियंत्रण। ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है, नियोजन यहाँ पर सही। प्रश्न आ रहा है कि प्रबंध का प्रथम कार्य क्या है? नियोजन है प्रबंध का प्रथम कार्य। नेक्स्ट प्रश्न आ रहा है, प्रथम प्रबंध वह व्यक्ति होता है जो दूसरों का करता है, दूसरों का क्या करता है? प्रबंध करता है। प्रबंधक का क्या काम होता है? मैनेजर का क्या काम होता है? मैनेज करना, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब है। विरोध भी नहीं करता, काम भी नहीं करता, भला भी नहीं करता, तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही। क्वेश्चन है कि प्रबंध एक व्यवस्था है। क्वेश्चन क्या है कि प्रबंध कैसी व्यवस्था है? हमें चार ऑप्शन मिल रहे हैं, स्थिर, गतिशील, उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई भी नहीं। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब है, गतिशील है, ये प्रबंध गतिशील है, स्थिर नहीं है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि दूसरे व्यक्तियों से कार्य कराने की युक्ति क्या कही जाती है? तो वह प्रबंध कही जाती है जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। यहाँ पर ऑप्शन ए, बी और डी गलत है, इसमें सी जो है वो सही जवाब है। हमारा प्रश्न आ रहा है कि प्रबंध के संगठनात्मक उद्देश्यों में शामिल किया जाता है, तो जीवित रहना, लाभ और विकास, ये तीनों ही शामिल किए जाते हैं, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब है। हमारा प्रश्न आता है कि प्रबंध एक शक्ति है, कैसी शक्ति है? दृश्य, अदृश्य, पृथक, सामूहिक। तो दृश्य भी नहीं है, पृथक और सामूहिक भी नहीं है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब है, यानी कि ये दिखाई नहीं देता है। प्रबंध एक शक्ति है जो हमें दिखाई नहीं देती है, यानी कि एक अदृश्य प्रकार की शक्ति है। प्रबंध विज्ञान के किस रूप में है? तो पूर्ण विज्ञान के रूप में है, सरल विज्ञान के रूप में है, अर्ध विज्ञान क्या है, इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पर सरल विज्ञान के रूप में होता है प्रबंध, तो यहाँ पर पूर्ण विज्ञान नहीं है, अर्ध विज्ञान भी नहीं है। ऑप्शन ए, सी और डी गलत है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ रहा है कि प्रबंध की सामाजिक उत्तरदायित्व की प्रकृति में क्या लागू होता है? तो सामाजिक उत्तरदायित्व की प्रकृति में विक्रेता की सावधानी का नियम लागू होता है, और यहाँ पर ए सी डी गलत है, बी ऑप्शन सही जवाब है।
प्रश्न है कि प्रबंध की आवश्यकता होती है, यानी प्रबंध की आवश्यकता में कब होती है? केवल काम करते समय, प्रत्येक समय, वह भी हो सकता है, नहीं भी, और इनमें से कोई भी नहीं। प्रबंध की आवश्यकता हमें हर समय होती है। जैसा कि आप सभी जानते हो, हम कोई भी कार्य करते हैं तो हमें हर समय, जैसे हम पढ़ाई भी करते हैं तो हमें पढ़ाई के मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है, समय का हमें मैनेजमेंट करना होता है, हर काम में हमें मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है, जिसमें टाइम मैनेजमेंट सबसे पहले आ जाता है। कई सारी तरह के मैनेजमेंट होते हैं, कोई भी हम कार्य करें उसमें मैनेजमेंट की आवश्यकता होगी ही होगी। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आता है कि भारत की प्रगति की धीमी गति का प्रमुख कारण किसका अभाव है? तो कुशल प्रबंध का यहाँ पर अभाव पाया जाता है, मैनेजमेंट का अभाव पाया जाता है, इसलिए हमारी प्रगति जो है, देश की प्रगति धीमी है। मानव शक्ति बहुत है, जनसंख्या बहुत है, तो सारे तो हो नहीं सकते हैं, तो बहुत सारी जनसंख्या है, मानव शक्ति की भी कमी नहीं है, लेकिन कमी किस चीज़ की है? कुशल प्रबंध नहीं होता है, इसलिए हमारे सबसे बड़ा कारण क्या है? कुशल प्रबंध की यहाँ पर कमी है। प्रबंध कला है, तो प्रबंध कैसी कला है? स्वयं काम करने की, दूसरों से काम लेने की, तो दोनों तो है नहीं, तो खुद भी काम करें और दूसरों से भी काम लें, इस इसे ही हम क्या कहते हैं? मैनेजमेंट करना कहते हैं। प्रबंध एक कला है, खुद काम करने की और दूसरों से काम लेने की, तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आता है कि प्रबंध का शुरुआत कहाँ से होती है? प्रबंध की शुरुआत होती है संगठन, निर्देशन, नियुक्तिकरण, तो सारे ही आते हैं इसमें, तो ऑप्शन डी जो है यहाँ पर सही जवाब है। सॉरी, यहाँ इनमें से कोई नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं है। प्रबंध चलने वाली प्रक्रिया है, तो निरंतर ये चलती रहती है। हमारा सही जवाब है ऑप्शन सी, निरंतर चलता रहता है। प्रबंध रुक रुक कर भी नहीं चलता, स्थिर भी नहीं होता, तो ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस होती है जो चलती रहती है। प्रश्न आ जाता है कि प्रबंध के कितने स्तर होते हैं? प्रबंध के तीन स्तर होते हैं। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर सही जवाब है। निम्न में से कौन प्रबंध के स्तर नहीं है? मुख्य स्तर, निम्न स्तर, मध्य स्तर, उच्च स्तर। तो तीन स्तर जो होते हैं वो है निम्न, मध्य और उच्च, लेकिन यहाँ पर मुख्य स्तर नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब है। और प्रबंध के स्तरों की संख्या कितनी है? तीन संख्या है। जो पहले वाले प्रश्न में आपने देखा कि उच्च, मध्य और निम्न तीन तरह के स्तर हैं प्रबंध के, तो ऑप्शन जो है तीन नंबर सही जवाब है। उत्तर तीन सी ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है सत्ताईसवें प्रश्न का। क्वेश्चन है कि प्रबंध का सार है, प्रबंध का सार, सार है स्टाफिंग।
प्रश्न है, प्रबंध उत्तरदायित्व का हस्तांतरण है क्योंकि इसमें मशीन शामिल है। पैसा, मनुष्य और मशीन ऑप्शन है और इनमें मशीन शामिल है। प्रश्न है कि उच्च स्तरीय प्रबंधक नियोजन पर अपने समय का भाग व्यय करता है तो 35 प्रतिशत जो है प्रबंधक नियोजन पर अपने समय का भाग व्यक्त करता है। 35 परसेंट जो है भाग भाग व्यय करता है, खर्च करता है।